मैं डॉक्टर संजय कुमार सेंग, असिस्टेंट प्रॉप्सर डिपार्टमेंट अब कॉमर्स घार्शिला कॉलेज हाट से हुआ अभी हम लोग वी कॉम सेमस्टर थर्ड के सब्जेक्ट मेनेजमेंट प्रिंस्पूर्स अप्लिकेशन्स की बढ़ाई करने हैं जिसमें पिछले क्लास में हमने मनेजमेंट थाट की चर्चा शुरू की है और इसमें हम लोग ने तीन भागों में इसको बाटा है पहला क्लासिकल एप्रोच जिसकी चर्चा अभी हम लोग कर रहे हैं पिछले क्लास में भी हमने की है दूसरा है नियो क्लासिकल सिस्टम और तीसरा है मॉडर्न थार्ट तो अभी हम लोग क्लासिकल एप्रोच की चर्चा करने हैं जिसमें हम लोग पिछले क्लास में F.W. Taylor द्वारा प्रतिपादित साइंटिफिक मनेज़्मेंट की चर्चा की और इसी क्लासिकल एप्रोच में हैंडरी फेवल का भी नाम आता है जिन्होंने कंसेप्ट और फंक्शनल मनेज्मेंट एड़ एड्मिस्टेशन का थाट नों के सामने दिया F.W. Taylor द्वारा प्रतिपादित प्रिंस्पुल्स आफ साइंटिफिक मनेज्मेंट की चर्चा हमनोंने पिछले क्लास में बिस्टिश्ट रूम से की है आज हम लोग फेवल द्वारा प्रतिपादित सिधान की चर्चा करेंगे जस प्रकार टेलर बज्ञानिक प्रवंद के जन्मदाता कहे जाते हैं उसी प्रकार प्रसासनिक प्रवंद या कारजात्मत प्रवंद के विकास का स्रेट हेंड़ी फेवल को जाता है फेवल के अतरिक फंक्शनल मेनेजमेंट के विकास में योगदान देने वाले अन्य लोगों में ओलिवार सेल्डन मूने और रेले एच साइमन, एल उर्वी तथा वर्नार्ड आदी जाने जाते हैं हेंड़ी फेवल का एक संचिप्त परिचे जानेना आवस्यक है जिन्होंने की सिधान का प्रवित पागन किया फेवल का जन सन 1841 में फ्रांस में हुआ था सन 1906 में इंजिनेरिंग ग्रेजुएट हो जाने के पर इन्हें फ्रांस की एक बड़ी कोईलाखान कमपनी में इंजिनियर नियुक किया गया 1872 में वे इसी कमपनी में प्रवंधक तथा 1888 में प्रवंध संचालक बन गया और अगले 30 वर्सों तर वे इसी पद पर कार्ज करते है इस सरवोच पद पर आसीन होने के कारण फेवल ने उच अस्तर पर प्रवंध की समस्चाओं का गूर दिया विशेसर दिया उच अस्तर ये प्रवंध पर चुकि यह भी एक टॉप मनेजमेंट का हिस्सा थे इसलिए इनके अध्यन का छेत्र जो है उच अस्तरिये प्रवंध की समस्याओं पर केंद्रेत गुआ और उसका इन्हों ने बहुत ही बिस्तित अध्यन किया 1906 में फ्रेंच हासा में जेनरल एंड इंडस्टियल मेनेजमेंट पुस्तक प्रतासिती जिसका 1929 में अंग्रेजी अनुवाद किया गया 1918 में अवकास प्राप करने के बाद फ्रेवल ने अपने प्रवंध सित्हांतों का समुचित प्रजार किया सन 1925 में फ्रेवल की मिर्टी हो गई और उस समय वो फ्रांसेसी तंबाकू उद्योग संगठन समंधी अनुसंधान काज कर दे थे फ्रेवल ने सब दिन उचस्तरिय प्रवंध का एक हिस्साद है वो इसलिए उनका अनुभव जो है वो सरवोच प्रसासनिक अस्तर प्रासी इंथे कोईला घान में तो उनका यह अनुभव रहा है उनका ध्यान टेलर की तरह सर्मिकों के प्रवंध की ओर न जाकर प्रसासनिक तथा प्रसासनिक प्रवंध तथा कारजात्मक प्रवंध की ओर उनका ध्यान आकर सित हुआ फेवल की यह मानिता थी कि सभी प्रसासनिक अधिकारियों या प्रवंध को प्रवंध क्रिया के अंतरगत कुछ निश्यत कारज करने होते हैं जैसे नियोजन, संगठन, समन्वय, नियंत्रन, इत्यादी और ये कारज सभी प्रकार की संस्थां कारखानाओं में, अस्पतालों में, विस्वित्यालेओं में, सेना में समान सिध्धान्थ के अंतरगत किये जाते हैं चुकि सिध्धान प्रवंध की अच्छमता में सुधार लाते हैं, अतरग प्रवंधकों को प्रवंध के इन सिध्धान्थों का ज्यान कराया जाना चाहिए फ्योल के कारजात्मक प्रवंध और प्रसासन समंधी विचार त्याक फ्योल ने अपने अनुभग के आधार पर यह स्थापित गिया कि ब्यावसाई कत्वा और द्योगिक संगचनों में समस्त कार्जों को छे भागों में बाटा जा सकता पहला टेक्निकल टेक्निकल मतला उत्पागन से समंधी दूसरा बानेजिक कमर्शियल क्रे विक्रे से समंधी तीसरा वित्तियर फैनांस कुझी प्राप्त करना शुर्ष तलासना उसका फिल यूटिलाइज करना उसके नियंत्रन प्राप्त करना सिकुरिटी सुरक्षा पाजमा लेखाकर्म एकॉंटेंसी चिठा तधा लागत लेखांकर ही त्यादि पस्ट एकॉंटेंसी ही त्यादि और छठा प्रसासन जिसके अंतरगत नियूजन, संगठन, आदेश, समन्वय, नियंत्रन आदि आतने में फ्योल ने इस समन्द में आगे असपस्ट किया इन में से प्रथम पाँच कार्ज टेक्निकल, फैनंसियल, बानिजिक, सिकुरिटी, लेखा कर्ण ये सब जो कार्ज हैं, ये पाँच कार्ज जो हैं, संगठन के नीचले अस्तर पर किये जाते हैं अर्थात निम्न या मध्यस्तरिय प्रवंद से समन्द रखते हैं जवकि अंतिम कार्ज अर्थात प्रसासन या प्रसासनिक कार्ज या उचस्तरिय प्रवंद से समन्द रखता हैं और यह अध्योगिक तथा गैर अध्योगिक सभी संस्थाओं में समान रूप से लागू होता है यह जो कार्ज बताए प्रसासनिक कार्ज जो होते हैं नियोजन, संगठन, आदेश, पारित करना, कमांडिंग, समन्नुए, नियंत्रण यह हर तरह के अध्योगिक और गैर अध्योगिक सभी संस्थाओं में समान रूप से लागू होता है प्रसासने कार्ज को पुना पांच भागों में बाठा ये जो प्रसासने कार्ज है जो हम बता रहे हैं इस पांच भागों उन्होंने बाठा नियोजन, संगठन, आदेश, नियोजन यानि प्लैनिंग, संगठन यानि और्गनाइजेशन, और्गनाइजिंग, आदेश यानि क और नियंत्र, निकन्ट्रोलिक, नियोजन जिसमें भविस्ट के वारे में सोचकर कार्ज को भावी योजना निर्दारित की जाती है, कोडिनेटिंग, जो संस्था के सभी विभागाओं वो क्रियाओं के मद्य समन्वय अस्थापित करता है, और नियंत्र, जिसमें यह सुनिष सित किया जाता है, इस अंस्था में प्रतेकार्ज, निर्धारित, नियमों वो निर्देशों के अनुरूप हो रहा है, अब सवाल उत्ता है कि इन्होंने क्या-क्या सित्धांत प्रतिपादित किया, प्रवंद से समन्धित क्या सिध्धामति होने दिया प्रवंद प्रवंध समंधित क्या ताझनी ने अनुभब के आधार उन्हों ूर्णी टॉप मेनिज्मैंट में इतने दिनों तक लगातार cocktails किया और उसमें जो उन्होंने अनुभब प्रात्त किया उस अनुभब के आधार पर प्रसासनिक प्रबंध समंधी कार्जों को संपन्न करने के लिए 14 मूलभूत सिधामतों की रचना की जो प्रबंधकों को आवस्यक निर्देश प्रदावन करते हैं उन्होंने 14 सिधामतों को प्रतिपादित किया जो की प्रबंधकों को आवस्यक दिशा निर्देश प्रदावन करते हैं प्रबंधक इन सिधामतों के आधार पर प्रबंधकार सुचारू रोप से चलाने में सक्षम हो पाते हैं पहला सिधामतों ने दिया स्रम विवाजन का सिधा फेवल का कहना है कि स्रम विवाजन के अंतरगत एक स्रमिक को बारवार एक ही कार्ज करना पड़ता है तथा एक प्रबंधक को एक ही प्रकार के मामनों को देखना पड़ता है तो उनकी कार्ज समंधी योगता निस्सित्ता तथा सुधता में बिड़ती हो जाती है जिससे उत्पादन चंता बढ़ती है स्रम विवाजन का सिधान तकनीकी और प्रबंधकी ये दो छित्रों में लागू किया जा सकता है अठाथ स्रम विवाजन स्रम विवाजन का मतलब स्रमिकों को के समूह को विभिनकार्जों में अलग-अलग बांट देना और यह कादेना कि आप यह काम करोगे आप यह काम करोगे एक ब्रिहत समूह को छोटे समूहों में बांटके और पृतियक समूह को एक कार्ज करने का नेलदेश्टेत प्रवंधक को भी एक ही प्रकार के प्रवंद करने पड़ते हैं इससे उनको बार बार यह काम करते रहने से इससे उनकी योगिता में बिर्दी होती है निश्चित्ता तथा सुद्धता में बिर्दी होती है और इसका असर होता है कि उत्पादन छमता बढ़ जाती है दूसरा सिधान्थ है अधिकार तथा डाइत्व का सिधा यहां आदेश देने और लोगों से आदेश का पालन करवाने की सक्ति से समझ रखता है इस सिधान्थ के अनुसार अधिकार उत्तर डाइत्व के अनुरूप होने चाहिए ताकि कार्ज करने वाले को पुरुस्क्रित किया जा सके और कार्ज की अभेलना करने वाले को दंड दिया जा सके अधिकार था दाइत्व का सिधान्थ इसके अनुसार जिस तरह का उत्तर डाइत्व किसी व्यक्ति को दिया गया है तो उस उत्तर डाइत के निर्बहन करने में उसे जिस तरह के अधिकारों की आवश्यक्ता होगी उस तरह का अधिकार उसको दिया जाना चाहिए ताकि कार्ज करने वाले को पुरुस्क्रित भी किया जा सके और कार्ज की अभेलना करने वाले को दंड भी दिया जा सके दीसरा है अनुसासन का सिद्धा इस सिद्धान के अनुसार अच्छे नेत्रित प्रवंध और सर्मिकों के बीच अस्पस्ट समझोते तथा गंडविधान के न्यायपुर्ण प्रियोग द्वारा एक ही संस्था में अनुसासन कायम रखा जा सकता है के द्वारा ही एक संस्था में अनुसासन कायम रखा जा सकता है जो संस्था की प्रगति के लिए आवस्याद है अच्छा नेत्रित प्रवन्द और सर्मिकों के बीच असपस्ट जो समझोता है तथा दंड बिधान के न्यायपुर्ण प्रियोग जो दंड का बिधान हमारे यहाँ है उसका न्यायपुर्ण प्रियोग नहीं या रखा जा सकता है जो संस्था के प्रगति के लिए आवस्याद है बीना अनूसावसन के लक्ष्ज को प्रात करना यह संभवपाथ नहीं है बगएर अनूसावसन के उद्दिश के प्राप्ति हो सकती है इसलिए फ्योल ने अनुसासन का सिध्धान दिया आदेश की एकता का सिध्धान यूनिटी अफ कमाड़ इस सिध्धान के अनुसाथ प्रतेक कर्मचारी को आदेश एक ही अधिकारी से प्राप्त होना चाहिए ताकि वह उसके प्रती जवाब दे रहे दोहरे सासन प्रवंद में अनुसासन भंग होने का खत्रा रहता है भै रहता है अर्था प्रतियक कर्मचारी को आदेश एक ही व्यक्ति या एक ही अधिकारी से होना चाहिए यह नहीं कि अलग-अलग अधिकारी अपना अलग-अलग आदेश पारिद कर रहा है मजदूर काम कर रहा है पदादेकारी ए ने कहा कि इस तरह से करो पदादेकारी बी ने कहा नहीं इस तरह से करो पदादेकारी सी ने कहा कि इस तरह से करो तो मजदूर किसके आदेश का पालं करें तो फेवल मौदय का कहना है कि जैन नहीं ऐसा नहीं होगा आदेश पारित करने वाला एक ही व्यक्ति हो कर्मचारियों को और वह उसके प्रति जवाब दे रहे कर्मचारी जो है उस एक व्यक्ति के प्रति ही जवाब दे रहेगा जोगणा सासन में अनुसासन भंग होने का भी रहता है अगर अलग अलग तरह से स्वादेश पारित करेगा इसमें अनुसासन भी भंग होने की संभावना बढ़ जाती है और कर्मचारी किन करत पे विमूड हो जाता है तो वह किसकी आदेश का पालत करेगा इसलिए कर्मचारियों को एक ही जगह से आदेश एक ही अधिकारी से प्राप्त होना चाहिए या मेनेजमेंट का काम है कि कोई बदलाव करना चाहता है कुछ करना चाहता है तो फे चाहता को तो आधी काम को किस तरह से कड़ा वह सबन देकारी अपने कर्वचारिंसे हैं मज़े काम को करवाएं आम Advent का अधर बिश्वाश्य कि प्रसासे में भी हमको अधर सभी करता है अगर हमको किसी दूसरे डिपार्टमेंट चीफ मिनिस्टर को अगर किसी दूसरे डिपार्टमेंट को को कोई आदेश पारित करना है तो वह डारेक्ट वह उस कर्मचारी को नहीं करता है उस विभाग के कर्मचारी को नहीं करता है उस विभाग के मंत्री को करता है मंत्री जो है सो फिर सेग्रेट्री को करता है सेग्रेट्री जो है सो फिर अपने अधिनस्त को करता है और इस तरह से वह आते आते अगर वीडियो साहब के पास कोई आदेश पारित हो करके आना है तो वह सीधे मुख मंत्री जो है सो उसको आदेश नहीं करे वीडियो के जो सम मंजित पतादेकारी है निर्देश देने वाले हैं DC मोहदे वहां तक वह आदेश जो है सो अपने ग्रम से आएगा और DM मोहते फिर उस आदेश का पालग करवाएंगे एक DM को किसी थानेदार को कोई आदेश देना है तो DM डारेक्ट उस थानेदार को आदेश नहीं दे सकता है DM, DC जो है पहले SP को बताएंगे और SP जो है उस निर्दे के अनुपूर फिर अपने थानेदार को आदेश करेंगे तो वही चीज फियूल के अनुशासन सिथान, आदेश की एक्टा की सिथान का गया है निर्देश की एक्टा का सिथान, आदेश के बाद निर्देश की एक्टा, Unity of Direction इस धान के अनुशार समान उद्देश वाले एक से कार्जों के लिए एक योजना और एक प्रवंधक होना चाहिए अर्थात, समान लक्ष की प्राप्ती है तू, किसी एक व्यक्ति के निर्देशन वा नित्रित में निस्यत योजना की अनुशार प्रियास करने से ही सफलता प्राप्त हो सकती है अर्थात, एक समान उद्देश वाले एक से कार्जों के लिए एक योजना और एक प्रवंधक होना चाहिए, जिससे की समान लक्ष की प्राप्ती है तू, किसी एक व्यक्ति के निर्देशन वा नित्रित में निस्यत योजना के अनुशार प्रियास करने से सफलता प्राप्त हो सकती है छठा है व्यक्तिकत हितों को सामुदाइक हितों के लिए समर्पित करने का सिधाप, व्यक्तिकत हितों को सामुखिक हितों के लिए समर्पित करने का सिधाप, सेक्रिफाइस करने का सिधाप इस सिधान्त के नुसार बरे उक्रमों में व्यक्तिका तथा सामुहिक संघर्षों को रोकने के लिए सामुहिक संघर्षों को रोकने के लिए सामुदाइक हितों की या सामुहिक हितों की रक्षा की जाए चाहे इसके लिए व्यक्तिकत हितों का बलिदान ही क्यों न देना पड़े जैसे कभी कभी होता है न जैसे अभी जो देश में हो रहा है कि राष्ट हित के लिए नागरिक हित का बलिदान किया जा सकता है अभी कोरोना का समय है महामारी फैदी हुई है तो सामुहिक हित को बचाने के लिए अभी व्यक्तिकत हितों का पलिदान किया जा रहा है रास्त हित को देखते हुए ये लॉकडाउन, कॉरंटाइन, आस्टोलेशन में पकर के लोगों को रखा जा रहा है सोसाइटी को बचाने का प्रियास किया जा रहा है तो ये सामुहिक हित को दियान में रखते हुए व्यक्तिगत हितों का बलिदांग किया जा सकता है और करने का सिधान कोना चाहिए तुंप कर्मचारियों के पार्ज्रमिक कसे थां कर्मचारियों को दिये जाने वाले पार्ज्रमिक कि पद्धति ऐसी होनी चाहिए जो कर्मचारियों के विकास में सहाजोगते कता उन्हें कार्ज के उच्ज गुनात्मक अस्तर को बनाए रखने के लिए प्रेवित करे। कर्मचारि को क्या चाहिए। उचित मजदूरी तो वह मजदूरी जो हम उसको देते हैं वह पद्धती ऐसी होनी चाहिए। इनका करना है जो कर्मचारियों के विकास में सहजोग दे वह उसको हर तरह से विक्सित करे उसमें उसका सहजोग होना चाहिए वह मजदूरी इतनी प्रयाप्त होनी चाहिए कि कर्मचारियों के विकास में सहजोग दे तथा उन्हें कार्ज के वह इतना प्रोसाहित हो इतना प भी बनाय रखने के लिए वाउध बखुद प्रेडित हो तो कर्मचारीों का समर्पन संस्था के प्रती बने इसके लिए मजदूरी की पधती पारस्रमिक भूक्तान की पधती ऐसी होनी चाहिए जो करमचार्यों को इस चीज के लिए प्रेदित करें करमचारी का खुद का भी विकास करें तब ही इस सब कामों के लिए प्रेदित होगा आठ्मा केंद्री करन का सिद्धा त्षेवल मौदे के अनुसार कोई भी वस्तू या निर्न जो सर्मिकों की भूमिका या महत्यों में बिर्धी करता है विकेंद्री करन कोई भी वस्तू या निर्न जो सर्मिकों की भूमिका या महत्यों में बिर्धी करता है वह केंद्री करन और जो कमी करता है वह केंद्री करन सर्मिकों की भूमिका और उसका जो महत्यों है एक संस्थाय अविभाग में सत्ता का केंद्री करण किस सीमा तक हो यह वहां की परिष्थितियों तथा समय की मान पर निर्भर करता है छोटे फर्म में एक दक्ष प्रबंधक ही अधिक केंद्री करण कर सकता है यदि वह निर्भन लेने में सक्षम है लेकिन अगर बड़े आकार का फर्म है संस्था है तो वहां पर एक प्रबंधक से नहीं होगा तब फिर वहां पर बिकेंद्री करित करना पड़ेगा केंद्री करण वहां पर काम नहीं करेगा तो यह जो है सो किसी संस्था या विवाद में केंद्री करण किस सीमा तक हो यह उसके परिस्थितिया, समय की मान, उसके आकार इन सब बातों पर निर्भण करता है उसके बाद है एसकालर चेन उच्तम परवंद से नियूंतम पदों तक की सिरिंखला टॉप से लेके नीचे तक की जो यह पद की सिरिंखला है वह उसको हम लोग इसकालर चेन के नाम से जानते हैं जिसमें आदेश उपर से नीचे की ओर एक क्रम में चलता है या चलना चाहिए परन्तु उपर से नीचे टॉप मनेजमेंट से लेकर के मिडिल मनेजमेंट मिडिल मनेजमेंट से फिर लोवर मनेजमेंट की ओर वह आदेश उपर से लेकर के नीचे की और चलता है किन्तु आवस्यक्ता पढ़ने पर तथा सिध्रने लेने के लिए फ्योर महते कहते हैं कि कभी कभी इस क्रम को तोड़ा भी जा सकता है वह तो समान प्रक्रिया में उपर से नीचे की और वो निरने आदेश के रूप में आ रहा है लेकिन फ्योर महते का कहना है कि कभी कभी इस क्रम को तोड़ा भी जा सकता है फ्योर में इसे फुल ब्रिज या गैंग फ्लैंग गैंग प्लैंग कर नाम दिया है पी एल ए एन के प्लैंग कर नाम दिया है अब सपोज करो मान दिया जाए कि मेनेजमेंट दिपार्टमेंट अपने यहां इन्वरसिटी में कालेज में यह है मानेजमेंट दिपार्टमेंट या कॉमर्स दिपार्टमेंट के हेड जो है अध्यक्ष जो है वह राजनेती विभाग के अध्यक्ष के साथ मिलकर या किसी दूसरे दिपार्टमेंट के हेड के साथ मिलकर के कोई पाचकरम नया पाचकरम चलाना चाहते हैं कोई सेमिनार करना चाहते हैं कोई वर्क्षोप करना चाहते हैं तो वह स्कॉलर चेन को तोर कर सीधे भी बात कर सकता है बसरते इस बात को करने से अन्य लोगों को आपत्ती न हो तथा बरिष्ट अधिकारियों को निर्णे से पूरी तरह अभगत करा दिया जाए यानि फेवल का कानाया है कि यह जो स्कलर्ड चेन है जो उपर से नीचे की ओर आदे स्पालिट होता है उसका फ्लो जो है सो उपर से नीचे की ओर होता है और स्टेप वाइज होता है टॉप मनेजमेंट से मेडिल मनेजमेंट मेडिल मनेजमेंट से बेविन रास्ते से होते हुए लोवर मनेजमेंट की ओर आता है तो फेवल का काना है कि कभी कभी इसको हम तोड़ सकते हैं अगर सिग निर्णे की आवसकता लेने की आवसकता है या कुछ उस तरह का काम हम करने जा रहे हैं तो इस निर्दने को हम तोर सकते हैं जो कि उच्च मेनेजमेंट को इन्वाल्व करने की उसमें जिसमें बहुत आवसकता नहीं है किन्तो उच्च management को इसकी सूचना देनी चाहिए और हमको इस बीच में middle management में जहाँ पर जिस level से हमको काम लेना है american हम उससे मिल करके योजना बना करके उस काम को कर सकते हैं बसकते इस तरह के काम से किसी को कोई इतराज होने वाला नहोँ उसके बाद है ब्यवस्था का सिद्धा फेवल के अनुसार एक संस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए वहाँ वस्तूओं तथा कर्मचारियों की नियोजी तथा बिवेग पुर्म ब्यवस्था होनी चाहिए कच्चा माल वर निर्मिक माल उचित अस्थान पर व्यवस्ति धंग से लगा होना चाहिए तथा पर्तियक कर्मचारि को उसकी योगिता वर रूची के अनुसार पद्वकार्ज मिलना चाहिए अर्था पर्तियक के लिए उप्युक्त अस्थान तथा पर्तियक उप्युक्त अस्थान में मतलब क्या हुआ सुचारू रूप से काम को चलाने के लिए किसी भी संस्था में सुचारू रूप से काम को चलाने के लिए वहाँ वस्तूओं तथा कर्मचारियों की नियोजित तथा विवेकुण व्यवस्ता होनी चाहिए कच्चा माल, निर्मित माल, सभी उचीत स्थान पर व्यवस्ति धंग से लगा होना चाहिए या नहीं कि कहीं पर कच्चा माल रखा हुआ है फिर कच्चा माल रखा हुआ है यहां पर यह ओजार रखा है वहां पर नहीं वह उसकी एक व्यवस्ता होनी चाहिए कि जहां पे जो औजार रहना है वो औजार वहां पर रहे जहां पे कच्चा माल रहना है वहां पे कच्चा माल रहे जहां पे तयार माल रहना है वहां पे तयार माल रहे यह जो बिवस्था का जोसी धान सुनों में दिया है उसमें यह है कि यहाँ एक विवस्था के अंतरगत रखा जाना चाहिए और सबों को जो वहाँ पे काम करने वाले हैं उसको इस विवस्था की जानकारी होनी चाहिए कि जिस से जिसको जिस चीज की जरुवत हो प्रतिय कर्मचारी को उसकी योगिता वो अभरूची के अनुसार पद वा कार्ज मिलना चाहिए जिस कर्मचारी की जिस सीज में अभी रूची है उसकी जो योगिता है योगिता के साथ साथ उसकी रूची जिस तरह के काम को करने में है उस हिसाब से उसको पद और कार्ड मिलना चाहिए ज्यारमा समता का सिध्धान एक्विटी, theory of equity समता से आसे प्रवंदकों की ओर से कर्मचालियों के प्रती प्रदर्शित दयालुता, महित्रिभाव, न्यायपुर्ण व्यवहार से है जो कर्मचालियों को संस्था या संगठन के प्रती पूर्ण निष्ठावान बनाता है ये जो हमारा प्रवंदक जो है, टॉप लेबल के जो प्रवंदक है उसके बाद मिडल लेबल के जो प्रवंदक है उनकी ओर से कर्मचालियों के प्रती जो दिखाई जाने वाली भावनाएं हैं उसमें दैयालूता का भाव होना चाहिए उसमें मैत्री भाव फ्रेंड्सिप का भाव होना चाहिए काइंडनेस होना चाहिए फ्रेंड्सिप होना चाहिए और न्याय पुर्ण व्यवहार होना चाहिए किसी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए जो करम चारी, संस्था या संकठन के पृर्ण निष्ठावान इस तरह का चीज़ जो है करमचारियों को संस्था के पृर्ण निष्ठावान बनाता है यतनिपी कभी-कभी फयोल के अनुसार स्लम्ता अस्थापित करने के लिए प्रवंदकों को कुछ कर्मक्चारियों के साथ कठोर विवहार भी करना पर सकता है कुछ एक ऐसे लोग भी होते हैं जो ये दयालूता, फ्रेंड्सीब और नियायोचित, नियायकुन विवहार वो सामने वाले की कमजोरी समझने लगते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को रास्ते पर लाने के लिए कभी-कभी प्रवंदक को उस खास व्यक्ति के साथ कठोरता का विवहार भी करना पर सकता है ऐसी इस्तिति में करना चाहिए बारामा है अस्थाई तो का सिद्धान, इस्टेबिलिटी थियोड़ी फ्योल के अनुसार सभी कर्मचारियों और विसेज कर प्रवंदकी ये कर्मचारियों की बार-बार अदला बदली सरंस्था के हित में नहीं दखती तो कर्मचारी लेवल पर अगर आप ट्रांसफर करते हैं तो कर्मचारी की जो महारत जिस सीज में है उसको हटा करके हम वहां दूसरे तरफ तो अब सर्म विवाजन की बात कर रहे हैं है दूसरे तरफ अगर अगर आप ट्रांसफर करते रहते हैं पोंका ट्रांसफर करते रहते आधे जगह का ट्रांसफर करते रहते तो कर्मचारी ओठластWow उसकी जो विशेस्ताय है उसको जो महारत हासिल है उससी में उसका फुर्ण उप्योग नहीं हो पाएगा दूसरे जगा पर वह जाएगा फिर उसको कुछ गिन वहां उससी को सीखने में लगेगा और इस तरह से हर जगा पर हर पुइंट पर जब हम ट्रांसफर करेंगे तो ट्रांसफर कब होगा जब कम से कम दो व्यक्ति का ट्रांसफर होगा एक को यहां से वहां ले जाएगे और उसके जगा पर उसको वहां से यहां लाएगे तो यह जो चीजें हैं यह का रहा है कि इस तरह से करने से यह संस्था के हित में नहीं होता है उन्हांने तो यहां तक कहा है कि संस्था को सिग्री छोड़कर चले जाने वाले उत्तम पोटी के प्रवंध की तुल्ना में अस्थाई रूप से ठीके रहने वाले मध्यम पोटी के प्रवंध की नियोक्ती शंस्था के लिए अधिक हितकर सिथ होती है जो बार बार अभी जो देखते हैं कि बहुत टॉप लेबल के मेनेजमेंट में आज इस कंपनी ने जो है सो जादा पैसा दिया वह छोड़ करके चला गया फिर दूसरे को बाहर करना पड़ा फिर वह जो है सो कुछ दिनों के बाद 6 मेना साल वर के बाद जो है सो किसी दूसरे कंपनी को जोईन कर लिया अपनी सुम्धान साल तो वही फ्योल मौदे का कहना है कि संस्था को सिक्र छोड़ कर चले जाने वाले उत्तम कोटी के प्रवंधक की तुल्ना में अस्थाई रूप से ठिके रहने वाले मद्यम कोटी के प्रवंधक की नियुक्ति संस्था के लिए अधिक हितकर होती है बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट न हो इसकी न हो फिर भी वह आदमी अगर अस्थाई रूप से हमारे यहां काम करना चाहता है तो वह हमारे संस्था के लिए ज्यादा हितकर है बनिस्पर कि एक इंटेलिजेंट व्यक्ति जिसके अस्थाई तो की गारेंटी नहीं है जो वह कितने दिन तक हमारे यहां करेगा इसलिए जिसमें अस्थाई तो नहीं है उसमें डिवोशन नहीं होगा समरपन नहीं होगा बहले ही वह काफी दिक्ष्न बुद्धी का है काफी इंटेल पूरा पूरा जहसो उसका उपयोग नहीं मिल पाएगा उससे बहतर है कि मद्यम कोटी के प्रवंधत की नियुक्ति कीजिए जो आपकी संस्था में टिके रहने के लिए अस्थाई रूप से टिका रह सकता है ऐसा वैक्ति को संस्था के प्रती समर्पन की भावना जगेगा और वह संस्था के लिए अधिवित कर रहे के संस्था में कर्मचारि अस्था तुकित देश्टि से कर्मचारियों का नियुजन आवस्यत है और ठीके रहे हमारे यहां इसके लिए संस्था का विदाइत बनता है कि वह उस तरह से ब्यवार करें अपने कर्मचाडियों से अपने प्रवंदकों से ठीके रहने के लिए जो है उस तरह का वातावरन बनावे उस तरह की जो है समंद रिलेशन डेवलप हो प्रलोवन हो यह सब बाते जो है सुसंस्था के हिद में जाएगा पहल सक्ती का सिध्णा पर्तियक व्यक्ति में सुभादिक रूप से सोचने की सक्ति होती है तथा अपने विचार के अनुसार कार्ज करने की छंता होती है पर देख व्यक्ति अपने सोतंत धंग से सोच सकता है और जो उसका सोच है जो उसके अपने विचार है उसके अनुसार कार्ज करने की छंता भी उसमें होती है इसे पहल सक्ति कहते हैं यह संस्था के हिप में है कि प्रवंदकों तथा अनुकर्मचारियों को विचार तथा विचारों के क्रियानवन की स्वतंत्रता प्रदान कर उनकी पहल सक्ति को प्रोजसाहित किया जार प्रोजसाहित करना चाहिए करन उसके पास अपने विचार है वह स्वतंत धंक से सोच सकता है और उस विचार के अनुरूप वह काम कर सकता है तो ऐसे व्यक्ति को पहल करने के लिए पहल करने की सोतन्रता दी जाए प्रोजसाहन दिया जाए और चौथा एकता की भावना का सिताम फ्योल के अनुसार प्रसासनिक प्रवंध ऐसा होना चाहिए जो समस्त कर्मचाडियों में एकता की भावना दीम स्पिरिट तथा संस्था के प्रती बफादारी पैदा करे संस्था के प्रती वह लोयल बन सके इस समंध में उन्होंने कहा कि प्रवंधकों को निम्न दो बातों पर ध्यान रखने का प्रामर्स दिया है प्रवंधक को दो बातों पर ध्यान रखने का उन्होंने जो है प्रामर्स दिया है पहला उन्हें बिभादित करो और साशन करो की नीती का लेश मात भी अनुसरन नहीं करना चाहिए Divide and Rule की जो Policy है इसका कभी अनुसरन नहीं करना चाहिए आपके संस्था में इसका विपरीग परतिकूल प्रभाब पढ़ेगा अनुकूल प्रभाब नहीं पढ़ेगा विपरीद प्रभाब पढ़ेगा प्रतिकूल प्रभाब पढ़ेगा और डूदिये गलत कार्ज करने वाले करमचारियों से लिखित अस्पस्ति करन के बजाए मौखिक रूप से बात करके उन्हें सरी मार्ग पर लाना चाहिए अगर कोई करमचारी कोई गलती करता है तो आप उसे अकेले में बुलाके अपने चेंबर में बुलाके उससे उनकी गलतियों को सुईकार करवाएं और सरी मार्ग पर लाने का प्रयास करें ना कि उससे लिखित असपस्टी करन मांगे उसके द्वारा किये गलतियों को सार्गनिक करके उससे दिमोडलाइज करें ऐसा करना संस्था के हित में नहीं होगा और वह करमचारी जो कल तक आपका वफादार था आज भी है उसको दिमोडलाइज करने से उसके उदसा हमें कमी आएगी संस्था के प्रति समर्पन में कमी आएगी और वह जितना लोयल आज है संस्था के लिए कल हो सकता है उसमें उसको कमी आएगी उसमें एक उदासीं तक अभाव है यह 14 जो फ्योल मोदे के द्वारा दिये गए हैं प्रतित्-प्रकार्थी संस्था के प्रवंध में लागू होते हैं और प्रतिनिधी सिद्धान के रूप में सुिकार किये जाते हैं अगर गौर से आप ये जोगतो सिधान का विश्लेशन कीजिएगा तो यह हर तरह के संस्था में चाहे वो ब्यावसाईग हो गर ब्यावसाईग हो सभी में समान रूप से लागू होता है और प्रतिनिधी सिधान के रूप में स्विकाल किया जाता है परन्तु इन में से किन सिधानतों को किस समय किस परिस्थिती में सफनता पूर्वक प्रियुक्त किया जा सकता है यह पहुत कुछ प्रवंदकों की कुशागरता अनुभब वो निरने सक्ति पर निरवड़ करता है अब उनके सिधानतों को जान लेने के बार उनके द्वारा प्रतिपादित मेरेजमेंट के फंक्सनल यह एड्मिस्टेटिव मेरेजमेंट के सिधानत को जान लेने के बार जो कंसेप्ट उनका है कि कंसेप्ट प्रतिपादित किया उसकी चर्चा हो जाने के बार अब हम टेलर और फ्योल के विचारों की तुलना करें हना कि ये तुलना करने से पहले फ्योल के सिद्धान पे अगर एक नजर हम डालते हैं तो हना कि इनका सिद्धान काभी पूरा ना पड़ चुका है और बहुत सारे नवीन द्रिष्टिकोन वसिद्धान जन्म ले चुके हैं प्रवंद के छेत्र में तथापी अभी भी प्रवंद विज्ञान के अध्यान अध्यापन और द्यवहार में फ्योल के सिद्धान का महत्पुर्ण प्रभाव है आज भी विश्विद्यालेयों में अनुसासित अधिकांस प्रवंद पाठक्रम फ्योल के कारजात्मक प्रवंद फंक्शनल मेरेज्मेंट के अनुरूप ही है और बहुत सारी कमपनियां फ्योल द्वारा प्रतिपादित प्रवंद की प्रक्रिया मेरेज्मेंट प्रोसेस और 14 सिद्धानतों को प्यभार में लाकर सफलता प्राथ कर देए अब हम देखते हैं कि टेलर और फ्योल के विचारों की पुलना करके टेलर तथा हेंड्री फ्योल क्लासिकल प्रवंद सास्त्री माने जाते हैं दोनों ही क्लासिकल प्रवंद सास्त्री माने जाते हैं इन दोनों ने ही बीश्वी सदी के प्राणब से ही प्रवंद सास्त्र के विकास में महान योगदान दिया है अपना कंट्रीविशन दिए 1830 के अन्त में अंतिम भाग में अध्योगिक करांति अथार्मी पुर्वार्थ तक विष्व के अधिकांस देशों में फैल इसके साथ ही कमपनी प्रारूप का विकास हुए इसे पहरे शोल ट्रेडिंग या पाटनर्सिप के रूप में काम होता था। लेकिन ये कारखाना प्रणाली के विकास के बाद ऑद्योगी क्रांथी के होने के बाद गंपनी प्रारूप का विकास हुआ तथा अध्योगी कुद्पादन वर वित्रन कार्ज प्रिहत आकार पर होने लगा। फन्सरूप अध्योगी के राष्ट्रों में पुरवंद के छेत्र में विशेश गयता तथा नवीनता की आवसक्ता हुए। वास्तर में 19 सदी के अंत्र तक प्रवंद का कोई संगठित ग्यान उपलब्द नहीं था। टेलर तथा फ्योड ने इस दिशा में अभुत्पुन काम किया। इनसे पहले के जितने भी थे वो कोई संगठित ग्यान नहीं था। उपलब्द नहीं था। टेलर और फ्योड मोहदेही ने इस ग्यान को संगठित रूप से संग्रहित करके स्वसाइटि के सामने समाज के सामने में लाया और उसके बाद से जो है और सारे बहुत सारे विद्वान इस दिशा में करब रखे। यदे पी टेलर और फ्योड दोनों ही समकालीन हैं फिर भी इन दोनों की विचार धाराओं में निम्न अंतर दिखाई फर्क है और वो फर्क क्या है टेलर ने कार खाना अस्तर पर वैग्यानिक प्रवंद्गा विकास किया जबकि फ्योड ने उक्रम अस्तर पर प्रसासनिक प्रवंद्गा या कारजात्मत फुर्बंद का विकास किया कारण क्या हुआ क्यों टेलर ने मजदूर के अस्तर से काम सुरू किया लोवर मेनेजमेंट से काम सुरू किया और फेल ने टाप मेनेजमेंट से काम सुरू किया तो दोनों की जो दक्षेता अपने अपने छेतर में थी टेलर के पास lor management का अनुभब जादा था फे हुल के पास top management का अनुभब जादा था इसीलिए टेलर ने वैज्ञानिक परवंध का विकास किया जब कि फे ऐलर ने उक्रम अस्तरपद प्रतास्हें करवंध की दुसरा टेलर ने मूल रूप में सर्मिकों की उत्पादक्ता बढ़ाने को लक्ष बनाया जबकि फ्योल ने प्रसासनिक अस्तर पर सुधार करके संपूर्ण उत्करम की कारज समता बढ़ाने पर बल दिया जेलर चुकि सर्मिकों की उत्पादक्ता को बढ़ाने का उसका लक्ष बना था चुकि वह लोर मेनेजमेंट में सर्मिकों के साथ काम कर रहा था तो वहां पर उसका जो अध्यन हुआ उस विशलेशन के अधार पर उत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए उसने सर्मिकों की उत्पादन को बढ़ाने के लिए सर्मिकों की उत्पादक्ताक्तों को बढ़ाने का लक्ष बनाये जबकि फे ओल टॉप मेनेजमेंट में थे तो इन्होंने प्रसासनिक अस्तर पर सुधार करके संपूर्ण उक्रम की उत्पाधक्ता को बढ़ाने का प्रयास किया यह बढ़ाने पर बल दिया तीसरा, टेलर के बैज्ञानिक प्रवंध का सर्मिकों द्वारा बिरोध हुआ जबकि फ्योल की बिचारधारा का कोई बिरोध नहीं हुआ चुकि टेलर ने बैज्ञानिक प्रवंद का जो पर्तिपादन किया वह सर्मिकों की उत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए था सर्मिकों के काम करने की दसाओं का पूर्ण अध्यन उन्होंने किया उसका विसलेशन किया ताइम स्टेडी, मोसन स्टेडी, ठाकान स्टेडी यह सब चीज करके उन्होंने सर्मिकों को जितना सर्मिक जितना काम पहले जितने निश्चित घंटे में करता था उसकी उत्पादक्ता को बढ़ा के दोगुनी चोगुनी कर दिया इसलिए वो जो सर्मिक थे वो बर्ग इनका बिरोध की है जबकि फ्यौल की विचार धारा का कोई बिरोध नहीं हुआ इसलिए कि फ्यौल की विचार धारा टॉप मनेजमेंट और मिडिल मनेजमेंट में सुधार की और जादा जा रहा है इसलिए उसका बिरोध नहीं हुआ जबकि टेलर के बग्यानिक प्रवंद का सर्मिकों के द्वारा बिरोध हुआ नकी मिडिल मेनेजमेंट और टॉप मेनेजमेंट इन तुलनाओं को जानने के बार भी हम यह का सकते हैं कि टेलर और फेयौल एक दूसरे के पूरक थे यदि टेलर और फेयौल के प्रवंद समंधी बिचारों की गहनता से अगर आप जांच करेंगे तो पाएंगे कि टेलर और फेयौल के बिचार एक दूसरे के बिरोधी नहीं बलकि निन रूप में एक दूसरे के पूरक हैं कैसे कैसे पूरत है कैसे कंप्लिमेंटरी है एक दूसरे के इन दोनों ने ही यहां इंगित किया कि अध्योगिक प्रगती के लिए कर्मचारियों का प्रवंध सरवाधिक महत्वपूर्ण है दोनों ही इस चीज़ को मांते हैं कि अध्योगिक प्रगती के लिए इंड्रस्ट्रियल डेवलप्मेंट के लिए कर्मचारियों का प्रवंध सरवाधिक महत्वपूर्ण है दूसरा इन दोनों ने ही प्रवंध किये विकास के दिए बैज्यानिक पद्धतियों तथा से धांतों पर बल दिया जैसे दैसे कर देना है या इतना था टेलर ने कार थाने के धरा धरातली अस्तर पर काम किया अठात सर्मिकों से कार प्राड़ंब किया और संगठन के उपरी हिस्टे की ओर बढ़े नीचे से उपर की ओर बढ़े जबकि फेओल ने उपक्रम के सिर्ष प्रवंध से कार प्राड़ंब कर संगठन के नी नीचे से उपर की और बढ़े एक उपर से नीचे की और बढ़े ऐसा इसलिए हुआ कि एक नीचे में नीचे से अपना काम सुरूप किये थे और दूसरा जो है तो ऊपर से अपना काम सुरूप कि तीसरा टेलर और इस रूप में भी एक दूसरे के पूरक हैं कि इन दोनों के स सिद्धान्तों को लागु करके ही एक उपक्रम का विकास संभव है अकेला एक को लागु करने से नहीं जब तक दोनों के सिद्धान्त को लागु नहीं करेगा तब तक विकास संभव नहीं है टेलर के बिचार स्रम उत्पादक्ता में विड़्धी करते हैं, जबकि करते हैं, तथा नियोजन द्वारा कारखाना प्रवंद को बैज्ञानिक पढद्धति पढ़लाते हैं, तेलर जो है इनका जो विचार है स्रम की उत्पादक्ता में बिड़्धी करना और नियोजन द्वारा काड़खाना प्रवंद को बैज्यानिक प्रवत्धती प्लाना जबकि फ्योल, दूसरी और फ्योल के सिध्धान एक उपक्रम के सभी विभागों में समन्वय तथा नियंत्रन अस्थापित करने में सहायक होते हैं इस प्रकार दोनों के सिध्धानतों को लागू करके ही एक कमपनी की पूल प्रगती संभव है थैंक यू धन्यों को तो प्रगती संभी तोनों के सभी काहितार स्थाप्ति संभी पीको प्रगती संभ इसा धरार्गती संभक्रम के समन्वान गया तोनी यूरी एकाई है श्रें हो